नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल निस्वार्थ ज्यान पर खास बात यह है कि पेड़ पौधे की ना सिर्फ लोग पूझा करते हैं, बलकि आशदी के रूप में भी प्रयोग करते हैं, यह कई परकार की बीमारी को ठीक करते हैं, और वेद पुराणों में भी कई प्रकार के पेड़ पौधों का उलेख है, जैसे कि तुल्सी का इसका बहुत ही ज्यादा आध्यात्मिक महत्व होता है। इस पौधे की जड़ बंद किस्मत के तले खुल जाएंगे इस वीडियो में बताऊंगा। आप चाहते हैं आपके जीवन से दुर्भाग्य दूर हो जाए, कीर्ती की प्राप्ती हो, शान्ती की प्राप्ती हो, आपको मान सम्मान की प्राप्ती हो, तो आप बिलकुल सही वीडियो में आए हैं। आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। और बहुत सारे पेड़ पौधों का प्रयोग करके, कई लोगों की समस्या को, जटिल से जटिल समस्या को हमने चुटकियों में समाप्त करवाया है। तो जो पेड़ पौधे होते हैं, कहीं न कहीं धार्मिक द्रिष्टी से ले लीजिए, चाहे आध्यात्मिक द्रिष्टी से ले लीजिए। हमें फायदा पहुँचाने का काम ही करते हैं, सर्व प्रथम। तो आपको नवरात्री के 9 दिन इस पेड़ पौधे की जड़ को ले आना है। अगर नवरात्री के छटे दिन इस वीडियो को देख रहे हैं, तो नवरात्री के छटे दिन भी इस पेड़ पौधे की जड़ लाकरके आप जो है अपने घर में पूजन करके धारन कर सकते हैं। अच्छा आपको परिणाम मिलेगा, कही ना कही रतनों में मिलावट होती है, कही ना कही रतनों में तुरुटी होती है. लोग आपको बेवकूफ बना सकते हैं. लेकिन पेड़ पॉधे से आपको कोई बेवकूफ नहीं बनाएगा इसकी जड़ से, क्योंकि स्वयम आप इसे जो है अपने हाथों से उखाड करके लाएंगे और इसे आप धारण करेंगे तो मैं आप लोगों को नवरात्री के समय में लाए जाने वाले पेड़ पौधों की जड़ के बारे में बता रहा हूँ जिसे आप जो है लाकर के धारण कर सकते हैं इन पेड़ पौधों की जड़ को लाकर के नौ दिन तक आपको पूजा करनी होती है और दसवें दिन जो विजय दश्मी होती है उस दिन चांदी के तावीज में भर करके पहनना होता है अगर आपका सामर्थे नहीं है कि चांदी का तावीज जो है आप ले सके तो आप जो है बिना चांदी के तावीज के भी पहन सकते हैं जो तांबे के तावीज आते हैं उसमें आप जो है धारण करके जो है डाल करके धारण कर सकते हैं तो आईए इस वीडियो में जानते हैं कि कौन सी चीज को हमें नवरात्री के समय में कौन सी जड़ को लाकर के धारन करना चाहिए, पहनना चाहिए. पांच जड़ के बारे में बता रहा हूँ, जानकारी बताने से पहले वीडियो में आगे बढ़े, उससे पहले माता दुर्गा जी के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अवस्य कर दें और कमेंट बॉक्स में अपनी राश्य भी डाल दीजिएगा. अगर हमारे पास आपकी राश्य के अनुसार कोई उपाय होगा, तो वह आकर हम आपके कमेंट में रिपलाई करके बता देंगे दोस्तों, आईए जानते हैं सर्व प्रथम, तो आपको चमेली की जड़ लाना चाहिए, चमेली की जड़ के फाइदे बताना चाहूंगा, चम लोग माता लक्षमी जी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, लक्षमी सिध्धि प्राप्त करना चाहते हैं, जो लोग सिध्धि प्राप्त करना चाहते हैं, मंत्रों को सिध्ध करना चाहते हैं, जो व्यक्ति आरोग ये रहना चाहते हैं, ऐसे व्यक्ति चमेली की जड़ ह इसे अवश्य लाना चाहिए, चमेली की जड़ है, इसे नवरात्री के पहले ले आना या फिर नवरात्री के टाइम में भी ला सकते हैं, और इसकी नौ दिन आपको पूजा करनी है, नौ दिन नहीं कर पाते हैं, तो कम से कम एक दिन पूजा कर सकते हैं, इसकी पूजा करने के के बाद इसे चांदी के ताबीज में धारण करना होता है आपको दशहरे के दिन इसे चांदी के ताबीज में धारण करना होता है तो इससे देवीय शक्ति की प्राप्ति होती है आलोकिक शक्ति की प्राप्ति होती है हनुमान जी महराज की कृपा बरस्ती हैं आप हमेशा नि अब इसे अपामार्ग क्यों बोलते हैं क्योंकि इसके जो बीज होते हैं उल्टी तरफ होते हैं यह सीधे नहीं रहते आप में से अधिकतर जितने भी लोग हैं बीज देखे होंगे फलके वह सीधे तरफ होते हैं लेकिन यह उल्टे होते हैं इसलिए इसे अपामार्ग कहते ह अर्थात ये दुनिया से उल्टा चलता है अपामार्ग का संत महात्मा लोग सबसे ज्यादा प्रयोग करते हैं दोस्तो अपामार्ग जो होता है इसके बीच का खीर बना करके खाने से तीन दिनों तक बिलकुल ही पेशाब पानी यहां तक की जो शौच क्रिया होती है वह बंध हो जाती है तो साधना करने वाले जो संत महात्मा रहते हैं हिमालय में अधिकतर हमने देखे हैं ऐसे लोग अपामार्ग के बीच की खीर बना करके खाते हैं लंबे समय फिर साधना करते हैं इन्हें खाने के बाद भूख है प्यास है या फिर एक प्रकार की शौच क्रिया नहीं सताती तो इसे कब पहनना चाहिए कैसे धारण करना चाहिए तो नवरात्री के समय में दस्वी तिथी में आपको इसे धारण करना होता है इसके धारण करने के बाद ये शत्रु का नाश करता है और एक खास बात जो लोग जैसे वशीकरण प्राप्त करना चाहते हैं कि सभी लोग उन्हें देख करके सम्मोहित हो जाएं उनके चेहरे से नजर ना हटाएं उन्ही की बात मानें तो ऐसे व्यक्ती जो चिड़ चिड़ा है अपा मार्ग है इसकी जड़ जरूर धारण करें इसकी जड़ धारण करने के बाद अध्यात्म उन्नती होती है बंद किसमत के ताले खुलते हैं दोस्तों आप जहां भी जाईए लोग आपको देख करके आकरशित होंगे आपके बसी भूत हो जाएंगे तो यह अवश्य धारण करें इसे पहनने के बाद जो नवग्रह की पीड़ा होती है नवग्रह में से किसी भी प्रकार के जो ग्रह हैं आपको गलत परिणाम दे रहे हैं गलत फल दे रहे हैं तो गलत फल देना बंद कर देते हैं स्थिर हो जाते हैं दोस्तों तीसरे क्रम में आते हैं बर्गत की जटा अब पिछले वाली वीडियो में बरगद की जटा के बारे में भी एक वीडियो बनाया हूँ ये बंद किसमत के ताले को खोलती है बरगद की जटा है अध्यात्म दृष्टी से बहुत ही पवित्र है और हमारे हिंदु धर्म में बरगद को देव व्रिक्ष माना जाता है देव व्रिक्ष क्यों कहा जाता है? क्योंकि वट सावित्री के दिन आपने जरूर देखा होगा, इनकी पूजा होती है, जो बर्गद है, ये देव व्रिक्ष कहे गए हैं, इनमें समस्त देवी देवताओं की शक्ती समाहित होती है, बसी हुई होती है, जो बर्गद व्रिक् करने के बाद बर्गत की जटए अवश्य धारन करना बर्गत की जटदा धारन करने के बाद आपको 20 से 25 चमत कारिक फायदे मिलते हैं दोस्तों, ओठे नमबर पर आते हैं सफेध मदार की जड़ कूँ धारन करनी चाहिए जो जो मदार है सफेद कलर की ये भगवान गणेश जी के स्वरूप कहे गए हैं। और मैं हर दिन वीडियो में बोलता हूँ और आज भी बता रहा हूँ जो 115 वर्ष पुरानी सफेद मदार की जड़ होती है। ये भगवान गणेश की सूंड की आकृती ले लेती है। आपने कई मंदिरों में देखा होगा मदार के गणेश जी बनाए जाते हैं। यह तत्काल अपना फल प्रदान करते हैं। भगवान गणेश जी को रिद्ध सिद्ध शुभलाब के स्वामी कहे गए हैं। तो अगर आप रिद्ध सिद्ध शुभलाब धन वैभव प्राप्त करना चाहते हैं। तो मदार की जड़ नवरात्री में ले आना, इसकी दो से पा धारन करके बाद नवग्रह की जो पीड़ा होती है, समाप्त हो जाती है। खासकर जो बुद्ध ग्रह आपको गलत परिणाम दे रहे हैं। तो गलत परिणाम देना बंद कर देते हैं दोस्तों, अंतिम में आते हैं अपराजिता। अपराजिता। क्यूं धारन करना चाहकर भी माता लक्षमी आपके द्वारा पर नहीं आ रही है। परेशान हो चुके हैं जिसके कारण आपकी जो दैनिक स्थिती है खराब हो चुकी है। तो अपराजिता नाम का जो पौधा है इनकी जड़ धारन करें। इसे चांदी के तावीज में धारन करने के बाद फ आपकी अध्यात्म उन्नती करते हैं। मानो या ना मानो धर्म अपनी जगह है। जड़ी बूटी की शक्तियां अपनी जगह आप माने या ना माने वह अपनी जगह है जो लोग मानते हैं। देखिए टोने टोटके की दुनिया में विश्वास होना जरूरी है। जो लोग म तो पत्थर समझते हैं, यानि कि भगवान आपके सामने भी खड़े हो, तो भी पत्थर तुल्य है। तो अपना भाग्य परिवर्तन करने के लिए, अपनी किस्मत में परिवर्तन होते हुए देखने के लिए, अपनी अध्यात्म उन्नती करने के लिए यह जड़ अवश्य धारन करें।